चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले मिल सके।
नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे present continuous tense के बारे में। इससे पहले मैंने present indefinite tense के एक वीडियो बनाया है, उसे आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। चाहे तो यहां पर साइड में आई जो बटन है, आई आइकॉन, वहां पर आप जाके इसे देख सकते हैं उस वीडियो को। तो आज हम देखेंगे present continuous tense के बारे में। तो सबसे पहले हमें यह जानना है कि हम कैसे पहचाने कि जो वाक्य हम बोलना चाहते हैं या फिर सामने लिखा हुआ है या कोई हमें बोल रहा है तो वो present continuous tense में है कि नहीं। हमें तो सबसे पहले पहचानना है। तो आपको पता है प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर कैसे पहचानते हैं, मैंने उससे पहले नीचे उसके बारे में मैंने जो पहले का वीडियो उसमें बताया था। इसके बाद मैं आगे जो वीडियो बनाते रहूंगा पास्ट फ्यूचर के बारे में। आज तो हम इसके बारे में ही चर्चा करेंगे। तो हमें पहचानना कैसे है कि present continuous tense का वो वाक्य है। तो जब कोई बोल रहा है रहा हूं, रही हूं, रहे हैं, इस प्रकार से रहा, रही, रहे, इस प्रकार का जो भी प्रयोग होगा है, हूं, क्योंकि प्रेजेंट टेंस है, था, रहा था, रही थी तो पास्ट का हो जाएगा, रहा हूंगा, खाऊंगा, पीऊंगा तो वो फ्यूचर का, वो तो बात की बात है। अभी तो हूं, है, इस प्रकार से आएगा, रहा हूं, रहे हैं, रही है, तो फिर आप समझ जाएंगे कि वो present continuous tense का ही वाक्य है। उसके बाद हम उसमें उस जो रूल है, जो उसका सूत्र है, फॉर्मूला है, उसे बैठाएंगे। फिर आप आसानी से कोई भी present continuous tense का कोई भी वाक्य आसानी से दो मिनट में आप बना सकते हैं। बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो देखते हैं फॉर्मूला कौन सा है, बहुत ही सरल शब्दों में आपको बताऊंगा, आप आराम से समझ जाएंगे। तो उसका फॉर्मूला होता है, आज हम बताएंगे आपको अफर्मेटिव सेंटेंसेस। सबसे पहले हम देखेंगे अफर्मेटिव यानी होता है सकारात्मक। सकारात्मक यानी खाऊंगा, पीऊंगा, जाऊंगा। और निगेटिव, उसके बाद होता है निगेटिव यानी कि होता है नकारात्मक। नकारात्मक यानी नहीं, नहीं खाऊंगा, नहीं पीऊंगा, नहीं खेलेंगे, वे नहीं खेल रहे हैं, वे नहीं जा रहे हैं, इस प्रकार से आएगा तो नकारात्मक। एक होता है उसके बाद इंट्रोगेटिव यानी कि होता है प्रश्नवाचक, यानी सवाल पूछ रहे हैं, क्या आप खाओगे, आ, क्या तुम खा रहे हो, सॉरी क्या तुम खा रहे हो, आ, क्या वो जा रहा है, क्या वो गा रही है। इस प्रकार से जो भी वाक्य आएगा वो present continuous tense का जो इंट्रोगेटिव है वो होगा। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे अफर्मेटिव सेंटेंसेस यानी सकारात्मक वाक्य, फिर बाकी को बाद में आपको बताऊंगा। तो उसके लिए एक बहुत ही सरल सा सूत्र है। सबसे पहले हमें वहां पे सब्जेक्ट का यूज करना है। जब कोई वाक्य हम बनाएंगे तो सबसे पहले हम उसमें से लिखेंगे सब्जेक्ट को। सब्जेक्ट यानी होता है किसके बारे में बात हो रही है, मेरे बारे में, तुम्हारे बारे में, किसी और के बारे में, उसके बारे में, या किसी के नाम के, जो कोई नाम का व्यक्ति है, राम, मोहन, सीता, किसके बारे में चर्चा हो रही है उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। उसके साथ हम लगाते हैं इज, एम या फिर आर। अब इज कहां पर लगता है, एम कहां पर लगता है और आर का यूज हम किसके साथ करते हैं, तो आई के साथ हम यूज करते हैं एम का, I am, M का यूज सिर्फ आई के साथ होता है। उसके बाद अब देखेंगे ही, सी, इट या फिर नेम।
ही के साथ इसका उपयोग होगा, सी के साथ भी इसका उपयोग होगा, he is, she is, it is, या कोई नाम है जैसे कि मोहन तो मोहन is, Sita, Sita is, तो ही, सी, इट या किसी के नाम के आगे साथ इसका उपयोग करते हैं इस रूल के हिसाब से। फिर देखेंगे हम आर का उपयोग कहां पर होता है, यू, वी या फिर दे के साथ, जैसे कि यू आर, वी आर और फिर दे आर, उसके साथ। तो ये आप याद रखेंगे। आई का मतलब एम का यूज कहां पर करना है, सी इज किसके साथ साथ लगता है, आर किसके साथ लगता है, ये आपको याद रखना है। आपको बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि इसका अलग होता है नियम की सिंगुलर होता है, प्लूरल, थर्ड पर्सन, इस प्रकार से बहुत सारे इसके रूल्स हैं। उसे यदि आपको समझाऊंगा तो आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए आप सरल शब्दों में बहुत ही सरल तरीके से याद करना चाहते हैं तो ये उसका तरीका है। आई के साथ एम, ही, सी या फिर नेम के साथ इज, यू, वी, दे के साथ आर का प्रयोग करना है, इसे आप याद रखेंगे बस, फिर आपका बन जाएगा। फिर देखिए सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने आपको यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिख के दिए हुए हैं, उसे हम बनाकर देखते हैं, आपको बहुत ही अच्छे से जल्दी से समझ आ जाएगा। सबसे पहले देखिए मैं खेल रहा हूं, तो यहां पर सबसे पहले हमें इसे बनाना है, तो हमें किस प्रकार से बनाना है, ये जो मैंने फॉर्मूला लिखा हुआ है सूत्र, उसके हिसाब से। तो सूत्र के हिसाब से सबसे पहले हमें लिखना है सब्जेक्ट। तो मैंने जैसे कहा सब्जेक्ट मैं, तुम, जो भी है, तो यहां पर लिखा हुआ है सब्जेक्ट मैं, तो मैं को इंग्लिश में बोलते हैं आई। यदि आपको नहीं पता होगा आई, वी, दे, हम, तुम, इसे क्या कहते हैं, तो मैं लास्ट में आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा, वहां पर मैंने डिटेल में लिखा हुआ है सभी के बारे में कि आई को क्या बोलते हैं, यू को, वी को क्या बोलते हैं, अस को क्या बोलते हैं, वहां पर मैंने लास्ट में लिखा हुआ है, आप वहां पर जाकर देख लेंगे, स्क्रीनशॉट खींच लेंगे। तो मैं को बोलते हैं आई, तो हम यहां पर लिखेंगे आई, देखिए आई और सब्जेक्ट हो गया आई, उसके बाद होता है इज एम आर। तो आई के साथ क्या लगता है, तो देखिए आई के साथ यूज होता है एम का, तो हमने आई के साथ लगा दिया एम। उसके बाद बोल रहा है प्लस, यानी कि उसके साथ क्या जुड़ेगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब यानी होता है क्रिया, उसका तीन फॉर्म होते हैं, जैसे कि मान लीजिए गो, तो गो वेंट गॉन, ये तीन फॉर्म हो गया, तो पहला वाला फॉर्म हो गया गो। इसी प्रकार से बहुत सारा सभी वर्ब के मतलब तीन तीन फॉर्म होते हैं, उसे आप, आपको चाहे तो आप उसे गूगल में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, या आप बोलेंगे कि वीडियो बनाइए, नीचे कमेंट कर देंगे, मैं उसका सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो वर्ब यानी होता है क्रिया, तो यहां पर कौन सी क्रिया हो रही है, खेलना। कौन सी क्रिया हो रही है, खेलना। तो क्या यानी खेलना, प्ले यानी खेलना। तो क्या बोल रहा है, वर्ब का first form play plus I N G, I N G उसके साथ हमें जोड़ना है। तो फर्स्ट फॉर्म वर्ब का खेलना, खेल रहा हूं, तो खेल यानी होता है प्ले, तो हमने लिखा यहां पर प्ले, और प्लस उसके साथ जुड़ेगा आईएनजी, तो प्ले के साथ जब आईएनजी जुड़ता है एक साथ लिखेंगे आप, तो ये हो जाता है प्लेइंग। अब इसके बाद ऑब्जेक्ट यानी क्या खेल रहा है, क्या कर रहा है, तो यहां पे तो नहीं दिया हुआ है, तो यहीं पर हम इसे छोड़ देंगे। तो I am playing, क्योंकि इसके बाद यदि ये लिखा होता है मैं फुटबॉल खेल रहा हूं, तो यहां पर आता I am playing football, इस प्रकार से आता, वो हो ऑब्जेक्ट होता, फुटबॉल क्या खेल रहा है, क्या खा रहा है, तो ऑब्जेक्ट होता। तो यहां पर नहीं है तो आप यहां तक छोड़ देंगे, तो I am playing ये आपका हो गया, बन गया सही। उसके बाद सेकंड देखते हैं, राम सेब खा रहा है, यहाँ पर देखेंगे आप कंप्लीट पूरा ऑब्जेक्ट भी आएगा। राम सेब खा रहा है, रहा है, रही है, पहचान गए, present continuous tense है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है राम, तो राम किसी का नाम है तो राम तो राम ही होगा, इज एम आर वहां पे नहीं होगा, तो राम तो राम होता है, तो राम को यहाँ पर हम उसका नाम लिख दिए, किसी का भी नाम हो तो यहाँ पे R A R A M Ram हमने लिख दिया, राम। तो यहाँ पर नाम के साथ क्या लगेगा, सब्जेक्ट तो लिख दिया Ram, plus is M R, तो इज एम आर तीनों में से क्या आता है, तो यहाँ पर मैंने देखिए लिखा हुआ है नेम, नेम यानी किसी के नाम के साथ आता है इज, ही सी इट या फिर नेम के साथ लगता है इज, तो राम के साथ लगेगा इज, तो राम इज, यहां तक देखिए कंप्लीट हो गया, सब्जेक्ट प्लस इज यहां पर कंप्लीट हो गया, एम आर को नहीं लिखेंगे, कोई भी तीनों में से एक आएगा, इज लिखा, ये कंप्लीट हो गया, प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब यानी क्रिया जो काम कर रहे हैं, तो ये जो राम क्या काम कर रहा है, सेब काम है, नहीं सेब काम नहीं है, खा रहा है, खाना काम है, तो ये हुआ वर्ब, जो काम करते हैं उसे वर्ब कहते हैं यानी क्रिया। तो यहां पर क्या क्रिया हो रही है, खाने का, तो खा रहा है, तो खाना यानी क्या होता है, ईट यानी खाना, सभी को पता है ईट यानी खाना, E A T eat, plus उसके साथ लगाना है I N G, तो देखिए फर्स्ट फॉर्म हो गया ईट प्लस I N G, उसके साथ हमें लगाना है I N G, तो I N G को जोड़ देंगे इसमें साथ में ही, तो राम इज ईटिंग, तो ये हो गया राम खा रहा है। अब क्या खा रहा है, लास्ट में बचा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यानी क्या खा रहा है, क्या खेल रहा है, क्या चीज पढ़ रहा है, उसे हम ऑब्जेक्ट करते हैं जो अंतिम में बच गया। तो क्या बच गया यहां पर, सेब, क्या खा रहा है, सेब खा रहा है, उसे हम ऑब्जेक्ट कहेंगे। तो राम इज ईटिंग, यहां पर हम लिखेंगे apple, A double P L E, apple यानी कि राम सेब खा रहा है, राम इज ईटिंग एप्पल। इस प्रकार से आप फॉर्मूला में रखेंगे, कितने ही लंबे वाक्य क्यों ना हो, आप आसानी से उसे बना सकते हैं। एक और देख लेते हैं, उसके बाद हम निगेटिव में बढ़ेंगे आगे। हम पढ़ रहे हैं, तो यहां पर आप देखिए सबसे पहले लगाना है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट यानी किसके बारे में बात हो रही है, तो हम, हमारे बारे में बात हो रही है, तो हम यानी होता है वी, वी यानी हम, तो हमने, मैंने यहां पे लिखा वी, फिर इज एम आर, तो वी के साथ क्या उपयोग हुआ, जैसे कि मैंने लिखा हुआ है यहां पर वी, यू वी दे के साथ होता है आर का उपयोग, तो वी के साथ उपयोग होगा आर का, तो वी आर, ये हो गया वी आर. फिर लिखा हुआ है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी क्रिया का फर्स्ट फॉर्म, तो क्या काम हो रहा है यहाँ पे, पढ़ना, पढ़ना तो होता है रीड यानी पढ़ना, रीड यानी पढ़ना, उसके साथ हमें क्या लगाना है, I N G, तो रीड प्लस I N G क्या हो जाएगा, रीडिंग, तो we are reading, R E A D read plus I N G, we are reading, हम पढ़ रहे हैं। इस प्रकार से आप कोई भी जो वाक्य होगा जिसमें रहा हूं, रही है, इस नियम के आधार पे आप बना सकते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं निगेटिव सेंटेंसेस के बारे में। उसका नियम क्या है, यहाँ पर हम बात करेंगे निगेटिव सेंटेंसेस यानी कि नहीं, निगेटिव यानी होता है नकारात्मक, कोई चीज नहीं, जैसे कि मैं खा नहीं रहा हूं, घूमने नहीं जा रहा हूं, तुम नहीं खेल रही हो, मैंने आपको बताया था। उसका जो है फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला होता है बिल्कुल सेम रहता है। नहीं का मतलब होता है नॉट, तो वहां पर हम नॉट लगा देते हैं। देखिए subject plus is am are, पहले जो था वो सेम है वैसे ही, plus not, is am are के बाद वहां पर उसके आगे नॉट का उपयोग हम करेंगे। जब आपको एग्जांपल यहां पर दूंगा तो अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। तो हम नॉट का यूज करेंगे, फिर वैसे ही उसके बाद प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट जो लास्ट में बच, जो लास्ट में बच जाएगा। तो देखिए यहां पर लिखा हुआ मैंने, मैं फुटबॉल नहीं खेल रहा हूं, मैं फुटबॉल नहीं खेल रहा हूं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, मैं, आई, आई के साथ क्या लगता है, इज एम आर, जी हाँ आई के साथ लगता है एम, तो हो गया I am. फिर लिखा हुआ है नॉट, क्योंकि निगेटिव है, नहीं खेल रहा हूं, तो यहां पर नॉट का यूज करेंगे तो I am not, यहां पर हमने लिखा नॉट। फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब यानी क्रिया, तो क्या क्रिया हो रहा है, फुटबॉल क्रिया है, नहीं खेलना क्रिया है, तो यहां पर नहीं खेल रहा हूं, खेलना यानी प्ले प्लस आईएनजी, सिर्फ प्ले नहीं लिखेंगे गलत हो जाएगा, प्लस आईएनजी जुड़ेगा, यही नियम है, प्ले प्लस आईएनजी, तो प्ले के साथ आईएनजी जुड़ेगा तो playing, I am not playing. फिर लास्ट में बच गया ऑब्जेक्ट, यानी कि किसके बारे में, मतलब क्या चीज खेल नहीं रहा है, क्या चीज नहीं खा रहा है, किस चीज के बारे में बात हो रही है, वो हो रही football. I am not playing football, तो जो लास्ट में बच गया वो हो गया ऑब्जेक्ट, तो I am not playing यहां पे हो जाएगा, ये हो गया football. I am not playing football, मैं फुटबॉल नहीं खेल रहा हूं। इसके बाद हम देखेंगे राम सेब नहीं खा रहा है, नहीं का प्रयोग हो रहा है, रहा है तो है, लेकिन यहां पर नहीं का प्रयोग हो रहा है, निगेटिव। तो इसे देखते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले देखते हैं ये फॉर्मूला आपको याद हो गया और ये याद हो गया कि आई के साथ क्या लगता है, ही सीट के साथ क्या लगता है, you we दे के साथ क्या लगता है, तो फिर आप कभी भी कहीं भी बना सकते हैं। यही फॉर्मूला बस होते हैं दो, फिर बाकी आप टेंस पूरे बना सकते हैं, अलग-अलग फॉर्मूला बस होता है, वो आपको बताते जाऊंगा। तो देखिए इसमें राम सब्जेक्ट क्या है, राम, किसके बारे में बात हो रही है, राम के बारे में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे राम। अब इज एम आर, तो किसी के नाम के साथ क्या लगता है, इज लगता है, एम लगता है कि आर लगता है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए नेम के साथ लगता है इज, तो हम लगा दिए इज, राम इज। फिर वहां पे लिखा हुआ है नॉट, क्योंकि नहीं खेल रहा है तो नॉट, तो राम इज नॉट, नहीं। फिर लिखा है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी क्रिया, क्रिया यानी होता है आ, खाना, यहां पर सेब क्रिया नहीं है, ऑब्जेक्ट है, खाना खा रहा है, खाना यानी क्रिया, तो खाना यानी होता है ईट, उसके साथ हमें जोड़ना है प्लस आईएनजी, तो ईट के साथ आईएनजी जोड़े तो हो गया ईटिंग, तो राम इज नॉट देखिए ईट लिखे और साथ में हमने जोड़ दिया I N G. Ram is not eating, Ram नहीं खा रहा है। क्या नहीं खा रहा है? लास्ट में बचे ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट यानी किसी चीज के बारे में बात हो रही है, किस चीज के बारे में बात हो रही है, क्या नहीं खेल रहा है, क्या नहीं खा रहा है। तो यहाँ पर सेब नहीं खा रहा है, तो सेब हो गया ऑब्जेक्ट। तो Ram is not eating A double P L E apple, Ram सेब नहीं खा रहा है, मतलब Ram is not eating apple, ये हो गया निगेटिव, नहीं खा रहा है। उसके बाद एक और एग्जांपल देखते हैं, फिर हम इंट्रोगेटिव में बढ़ जाएंगे, क्वेश्चन मार्क वाला जो होता है प्रश्नवाचक। वह नहीं नाच रही है, वह नहीं नाच रही है। सबसे पहले हम देखेंगे सब्जेक्ट, किसके बारे में बात हो रहा है, वह। तो वह यानी ही यानी भी वह होता है और सी यानी भी वह होता है, लेकिन आप लास्ट में देखेंगे रही है, रही यानी आप समझ गए कि वो लड़की है, यानी कि स्त्रीलिंग है। तो स्त्रीलिंग जब वह स्त्रीलिंग होता है तो वहां पर हम वहां पर सी का यूज करते हैं। ही यानी वह होता है, लेकिन वो पुल्लिंग के लिए यानी कि लड़कों के लिए, नॉर्मल शब्द हम देखें तो लड़कों के लिए यूज करते हैं वह। और यदि वह लिखा हुआ है लेकिन रही है यानी कि वो लड़की है, स्त्रीलिंग है, तो वहां पर सी का प्रयोग करते हैं। तो ये आप ध्यान देंगे, वह यानी ही भी होता है, सी ही लड़कों के लिए, सी लड़कियों के लिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सब्जेक्ट, तो वह क्योंकि रही है तो लड़की है, तो यहाँ पर आएगा वह के लिए हम सी का उपयोग करेंगे, सी। अब सी के साथ क्या उपयोग हुआ, इज एम आर। तो यहां पर देखेंगे आप ही सी it, सी के साथ यहां पर इज का उपयोग हुआ, ही के साथ भी इसका, सी के साथ भी इसका। तो यहां पर लिखा हुआ है सी, तो सी के साथ होगा उपयोग इज का। तो हमने लिखा सी इज, सी के साथ इज, फिर लिखा हुआ है वहां पर प्लस नॉट का यूज करेंगे, उसके आगे आ गया नॉट, तो सी इज नॉट. फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी क्रिया का पहला फॉर्म, तो नाचना, यहाँ पे नाचना क्रिया है, तो क्या है नाचना, डांस, डांस यानी होता है नाचना, प्लस आईएनजी, तो डांस के साथ आपको आईएनजी जोड़ देना है, तो ये हो जाएगा आपका D A N C I N G. वैसे तो डांस का spelling D A N C E होता है, लेकिन जब आईएनजी जुड़ जाता है तो वहां पर ई हट जाता है। उसका जो रूल है मैंने आपको एक वीडियो में बता के रखा है, आईएनजी लगाने के जो रूल है उसका जो है उसे भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, यहाँ लिंक में दे दूंगा कि आईएनजी जब लगता है तो वहां पर क्या होता है नियम आईएनजी लगाने के, उसे आपको विस्तार से समझाया है। तो यदि आप लिख देंगे D A N C E फिर आईएनजी आप लिख देते हैं, मान लीजिए इस प्रकार से यदि आप लिख देते हैं डी ए एन सी ई फिर आईएनजी आप लिख देते हैं तो ये गलत हो जाएगा। ये जो आईएनजी आप यूज करेंगे तो D A N C I N G, वहां पर आई नहीं लगाएंगे। ये नियम मैंने आपको बताया, आप डिस्क्रिप्शन में देख लेंगे, आई लिंक में देख लेंगे, वहां पर आपको डिटेल में बता के रखा है। तो आप समझ गए हैं कि निगेटिव कैसे बनाते हैं, बस आपको फॉर्मूला याद रखना है और ये आई ही सी इट के साथ क्या क्या यूज होता है ये आपको याद रखना है। अब हम आगे बढ़ेंगे इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक, फिर आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त हो जाएगा।
वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसके लिए इसका जो अगला पार्ट है वो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा, जिसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें।